भारत में कई ऐसी जगह हैं जिनका रहस्य आज भी बरकरार है। इन रहस्यमयी जगहों के बारे में सुनकर हर कोई हैरान रह जाता है। किसी किले से रहस्यमय आवाजें आती है तो किसी मंदिर में माता दिन में अलग-अलग 3 रूप बदलती है। ऐसी ही एक जगह है सिंगौरगढ़ का किला। इस किले का रहस्य आज तक कोई जान नहीं पाया है। मध्य प्रदेश के दमोह में सिंगौरगढ़ का रहस्यमय किला स्थित है। इसे गढ़ साम्राज्य का पहाड़ी किला माना जाता है। 1564 में रानी दुर्गावती के शासनकाल में इस किले की काफी अहमियत थी। माना जाता है कि इस किले में रानी दुर्गावती का विवाह हुआ था। यह किला बेहद मजबूत और सुरक्षित था, जिसकी वजह से मुगल शासकों का इसे भेद पाना नामुमकिन था। इस किले की सुरक्षा दो चीजों पर टिकी थी। पहली, इसके सामने पहाड़ दीवार बनकर खड़े थे। दूसरी, इस किले के खुफिया रास्तों की जानकारी रानी और उनके सैनिकों के अलावा किसी को नहीं थी। सिंगौरगढ़ किले में एक जलाशय भी स्थित है। इसकी प्राकृतिक सुंदरता हर किसी का मन मोह लेती है। इस जलाशय की खासियत यह है कि इसमें कभी पानी खत्म नहीं होता है। माना जाता है कि इस तालाब में कई रहस्य छिपे हुए हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक सिंगौरगढ़ जलाशय में स्वर्ण मुद्राओं समेत रानी दुर्गावती का पारस का पत्थर भी डाल दिया गया था। स्थानीय लोगों के मुताबिक सिंगौरगढ़ किले से गुप्त सुरंग मदन महल जबलपुर निकलती है। हालांकि इन सुरंगों को पुरातत्व विभाग ने बंद कर दिया है।
क्योंकि प्रकृति प्रदत्त भौगोलिक पर्वत श्रृंखलाओं के बीच बने किले की सुरक्षा में पहाड़ सुरक्षा दीवार बनकर खड़े थे, तो किले के तहखानों से निकली सुरंग का अंतिम छोर रानी व रानी की सैनिक टुकड़ियों को ही पता था। लेकिन इस किले का संरक्षण करना तक पुरातत्व विभाग भूल गया और धीरे धीरे सिंगौरगढ़ किला अपने अस्तित्व को बचाने की लड़ाई 500 वर्षों से लड़ रहा है। स्थानीय लोगों का मानना है कि गौड़ राजाओं के राजकाज के समय तहखाने गुप्त सुरंग मार्ग सिंगौरगढ़ से सीधे मदन महल जबलपुर को निकलती है, जिन्हें पुरातत्व विभाग के द्वारा बंद कर दिया है, लेकिन इनके अवशेष आज भी मौजूद हैं। वहीं सैनिक टुकड़ियों के लिए किले की सुरक्षा के लिए 32 किलोमीटर दीवार यानी रास्ता आज भी सिंगौरगढ़ किले से पर्वत श्रृंखलाओं तक पूर्णतया सुरक्षित बना हुआ है। निदान कुंड भैंसाघाट रेस्ट हाउस से करीब आधा किलोमीटर दूर भैंसा गांव से एक सड़क इस जलप्रपात के लिए जाती है। मुख्य सड़क से 1 किलोमीटर से एक जलधारा 100 फीट की ऊंचाई से काली चट्टान से नीचे गिरती है। इसे निदान कुंड कहते हैं।
जुलाई से अगस्त माह में इस जलप्रपात में पानी बहुतायत से होता है। आकर सामने से इसका नज़ारा अद्भुत होता है। सितंबर एवं अक्टूबर माह में नदी में पानी कमी होने के कारण यह एक पिकनिक स्पॉट बन जाता है। यहाँ चट्टानों पर सीढ़ी नुमा आकार का बना है। जब जलधारा इनके ऊपर से नीचे गिरती है तो बहुत सुंदर दृश्य दिखाई देता है। भैंसा गांव से 3 किलोमीटर एक सड़क इस स्पॉट की ओर जाती है, जिसे नज़ारा कहते हैं। इस जगह को एक ऊंचे पहाड़ के ऊपर एक प्लेटफॉर्म की तरह बनाया गया है, जहां से नीचे रानी दुर्गावती अभ्यारण्य का नज़ारा सांस रोकने वाला होता है। घने जंगलों को यहाँ से निहारा जा सकता है। जंगली जानवरों की गुफाएं भी यहाँ से देखी जाती है। जंगली जानवर भी यहाँ वहाँ घूमते नजर आ जाते हैं।